बॉनिंग स्टुडेंट्स, वेल्कम टो ओर यूट्यूब चैनल, नानमेंश्री मोडल स्कूल, इन स्टैंडर्ड सेकेंड, आज हम हमारा जो थर्ड चेप्टर है, वो स्टार्ट करेंगे, जो चेप्टर नमबर थर्ड इस पार्ट्स अफ़ कॉंपुटर यानि की जो कॉंप सारे पार्ट्स मिलकर एक कॉंपुटर है, वो बनता है, दे आर मोनिटर, कीबोर्ड, माउस, सिपीउ, स्पीकर्स, एंड प्रिंटर, यहां पर आप देख सकते हैं, यहां पर पिक्चर है, जिसमें यहां पर मोनिटर है, सिपीउ है, कीबोर्ड, माउस, स्पीकर्स, एंड प कौन-कौन से पार्ट से कॉम्पुइटर के तो एक बार हम फिर से रिपीट कर लेते हैं मॉनिटर, कीबोर्ड, माउस, सीपी यू, स्पीकर्स, एंड प्रिंटर यहाँ पे देख सकते हैं जो हमारा फर्स्ट है वो है यहाँ पे मॉनिटर यह वाला यह जो है यह है मॉनिटर, मॉनिटर है वो बिल्कुल यह जो है बिल्कुल टिवी की तरह दिखता है टिवी जो हमारा होता है घर पे उसकी तरह दिखता है next है CPU ये है CPU CPU है वो एक box की तरह दिखता है और जो CPU है वो एक box की तरह दिखता है और जो computer का जो सारा काम होता है जो भी computer का सारा work होता है वो CPU ही करता है next is a keyboard यह है keyboard, keyboard में बहुत सारी keys होती है, more than 100 keys, more than 100 keys, यानि की 100 से भी ज्यादा keys keyboard के उपर होती है, आप जब भी कोई key press करते हैं, तो वो word आपको, जो हमारी monitor screen है, उस पे type किया हुआ, मिलेगा, फिर next है mouse, यह है mouse, mouse से आप monitor के screen पे कोई भी object है, कोई भी icon है, उसको click करके उसको open, कोई भी file है, उसको open कर सकते हैं, फिर next है speakers, यह है speakers, speakers के जरीए आप जो भी कोई भी आप monitor में, या आप computer में कोई भी movie या video देख रहे हैं, तो उसकी जो voice है, उसकी जो आवाज है, वो आप speaker से सुन सकते हैं, next is a printer, यह है हमारा printer, यह जो printer है, वो यह जो printer है, वो जो भी आप computer में देखते हैं, अगर आपने कोई भी picture या फिर drawing देख ली है computer में, उसकी print आपको paper पे चाहिए, आपको color करना है, तो आपको उसकी print चाहिए अगर, तो वो print आप वहाँ पे से निकल सकते हैं, print निकल के आप, उस पे color कर सकते हैं, कोई भी picture है, उसमें कुछ भी हो, आपका document कुछ भी हो, उसकी print आप printer से निकल सकते हैं, तो यह है हमारा printer, तो and printer are the parts of a computer next is the monitor next हमारा जो टोपिक है वो है दो मोनिटर तो मोनिटर लुक्स लाइक टीवी स्क्रीन आप यहां पर देख सकते हैं जो मोनिटर है वो एक्जेट जो हमारा टीवी स्क्रीन है उसकी तरह दिखता है आप कीबोर्ड का यूज करके जो कुछ भी अगर टाइक करते हैं कुछ भी तो वो आपको अमारी जो मोनिटर की स्क्रीन है उसके दिखता है यहां पर हमारी मोनिटर की स्क्रीन पे लिखा हुआ है यह सारे वोर्ड अपने कीबोर्ड में से उसकी की है उसको प्रेस करके आपने किया है अपने है next you can watch cartoon films and movies on it you can watch cartoon films and movies on it आप movies और cartoon films है वो जो आपकी monitor की screen है उस पे देख सकते हैं so students ये था हमारा the monitor यानि कि जो monitor है वो क्या है और उसका use क्या है तो एक बार हम फिर से repeat कर लेते हैं the monitor looks like a tv screen monitor है वो tv screen की तरहा दिखता है it shows whatever you type using the keyboard आप keyboard के use से जो कुछ भी type करते है वो monitor अपनी screen पे हमको दिखाता है you can watch cartoon films and movies on it हम cartoon films और movies है वो monitor पे देख सकते हैं तो ये था हमारा monitor is the keyboard the keyboard is used to write keyboard है वो write यानि कि लिखने के लिए keyboard का use होता है यानि कि अगर आप कोई भी की है वो press करते है for example a b c d कुछ भी आप कोई भी बटन है कोई भी की है वो keyboard में से press करते है तो उसका जो output यानि कि उसका जो answer है यानि कि आप A प्रेस करते है तो A है वो आपको दिखाई दीगा आपकी monitor की screen पे देखिए यहां पे है monitor हमारा keyboard keyboard में सबसे उपर पहले यहां पे जो है वो है number keys फिर है backspace आपको मैं दिखाती हूँ यह जो सारी है यह है number keys यहां पे number लिखे हूँ है चोटे चोटे आप देख सकते हैं 123456789 and 0 यह है number keys फिर यह है backspace यहां पे लिखा हूँ है इसके उपर backspace फिर यह है delete key इसकी मदद से आपने कुछ भी अगर type किया है तो उसको आप delete कर सकते हैं फिर next है cursor keys यह जो हमारी चार एरो है up down right or left वो चार एरो जो है four arrows है वो सारे cursor keys है then next is a shift key here is a shift key and here is also shift key the next caps lock key it's a caps lock key caps lock key से क्या होता है अगर आपने a for example आपने अगर a type किया है computer में आपको a f or apple लिखना है तो आपने a key key press की है अगर वो capital letter में small letter में a type हुआ है और आपको capital letter में लिखना है तो आपको पहले caps lock का button है जो की है उसको press करना पड़ेगा उसके बाद आप कोई भी word है वो type करेगे वो आपको capital में दिखाए देगा next is a space bar next one is a space bar then letter keys all are the letter keys यहां पर चितने भी alphabets लिखे है वो सारे है हमारी letter keys तो यह है keyboard keyboard में कौन-कौन सी keys होती है यह हमें यहां से दिखाए देगा the keyboard has many keys on it keyboard में बहुत सारी keys होती है there are letter keys a to z and number keys 0 to 9 letter keys यानि की a to z हमारा जो a to z जो alphabet है उसको हम letter keys बुलेंगे and number keys 0 to 9 0 to 9 is a number key the letter keys are used to write words and sentences letter keys है वो words और sentences है उसको type करने के लिए उसका use होता है the number keys are used to write numbers numbers की है वो numbers है उसको write करने के लिए उसका use होता है the space bar the space bar is used to put spaces between letters और words यानि की कोई letter है या फिर कोई दो words है उसके बीच में आपको a space रखनी है तो आप space bar press कर सकते हैं the enter key the enter key is used to go to the next line आपको अगर next line पे जाना है तो आप letter key का use कर सकते हैं the enter key is used to go to the next line enter key है उसको आपको press करेगे तो आप next line पे चले जाओगे the caps lock key and the shift key is used to type in capital letters caps lock key and the shift key are used to type in capital letters capital letters में आपको type करना है तो caps lock key या फिर shift key को press करके आप capital letter में लिख सकते हैं the cursor keys are used to move the cursor up or down and down a line and to the left or right of a line cursor keys यानि कि जो हमने चार arrow वाली keys देखी थी उसको हम cursor keys बोल सकते हैं जो हमारी cursor keys है वो अगर लाइन में up और down right और left जाना है तो उसके लिए यह use होता है तब backspace key and the delete key is used to erase what you have type backspace key and delete key is used to erase what you have type backspace key और delete key है जो हम type करते हैं उसको erase करने के लिए backspace key और delete key का use उसके लिए होता है तो यह था हमारा keyboard तो students आपको समझ में आ गया होगा कि keyboard है वो कैसा दिखता है और keyboard में कौन-कौन keys होती है keyboard में होती है letter keys, number keys, space bar, enter, cap-slope, shift, cursor keys, backspace key and delete key तो यह था हमारा keyboard keyboard ऐसा दिखता है और keyboard में इतनी सारी जो है वो keys होती है फिर next है the mouse the mouse has two or three buttons on it mouse के उपर दो या तीन जो है वो buttons होते है it is kept and moved on a mouse pad mouse है वो जो mouse pad है उसके उपर रखा जाता है और उसके उपर से उसको आप move कर सकते है hold the mouse properly as shown here आप mouse को properly hold करे आप देख सकते हैं यहां पर hold किया हुआ है ऐसे picture है किसे ने hold किया है mouse को तो mouse को हम ऐसे पकट सकते हैं ऐसे hold कर सकते हैं the mouse is a pointing device it is used to point to any place or think on the monitor it is used to move from one place to another on the monitor जो mouse है वो हमारा एक pointing device है it is used to point to any place किसी भी place पे आपको point करना है तो वो आप monitor से कर सकते है it is used to move from one place to another on the monitor आप एक जगा से दुसरी जगा जाना चाते हैं monitor पे तो आप mouse की help से move करके जा सकते हैं देखिए यहां पे हमारे monitor की screen है जो यहां पे monitor की screen है उसमें यह जो छोटा वाला arrow है इसको home cursor बोलते है यह है हमारा mouse pointer आप mouse को move करोगे तो हमारी जो monitor की screen है उस पे जो arrow दिखेगा वो भी move होगा the mouse is also used to draw pictures and play games mouse की help से हम games भी खेल सकते हैं और pictures है उसको भी हम draw कर सकते हैं तो यह था mouse so students हमने जो कुछ भी आज किया है उसको हम फिर से repeat कर लेते हैं हमारा chapter है वो है parts of a computer, computer है वो किस parts से बना हुआ है a computer is made up of many parts, many यानि की ज्यादा parts यानि की उसकी चुपा computer है वो बहुत ही ज्यादा parts से बना हुआ है तो वो कौन कौन से है तो first one is a monitor, then keyboard, mouse, CPU, speakers and printer I repeat this monitor, keyboard, mouse, CPU, speakers and printer ज्यापे हमें picture में दिखाया गया है monitor है, CPU है, keyboard, mouse, speakers और printer ये सारी pictures है हमारे जो computer के जो parts है उसकी तो इन चीजों से मिलके हमारा जो computer है वो बनता है next is the monitor, monitor के बारे में यहाँ पे सिखाया गया है the monitor looks like a TV screen हमारे घर पे जो TV होते है उसकी screen जैसी होती है वैसा ही computer दिखता है monitor है वो दिखता है और monitor की screen वैसी ही दिखती है इसलिए यहाँ पे write किया हुआ है the monitor looks like a TV screen next is it shows whatever you type using the keyboard आप keyboard के use से जो कुछ भी type करते हैं वो आपको यहाँ पे दिखाया गया है you can watch cartoon films and movies on the computer के अंदर से monitor पे हम cartoon films और movies भी देख सकते हैं फिर next था हमारा keyboard keyboard है वो ऐसा एक सा rectangular shape में एक board होता है प्लास्टिक का जिस पे बहुत ही ज्यादा कीस होती है hundred से भी ज्यादा कीस होती है the keyboard is used to write keyboard है वो write करने के लिए use उसका होता है numbers की, backspace की, delete की और shift की, caps lock, space bar, letter की और cursor की यह सारे जो कीस है वो keyboard के उपर होती है उसमें जो letter कीस है वो words और sentences उसको type करने के लिए letter की का use होता है फिर है number कीस यानि की 0 to 9 number लिखा हुआ है वो सारी number कीस है then space bar, space bar is used to put space between letters और words यानि की words और letters के बीच में अगर आपको space रखनी है तो space bar का use होता है the enter key is used to go to the next line यानि की next line में enter करने के लिए enter की का use होता है the capsular key and the shift key is used to type in capital letters shift key और capsular key है वो capital letter है उसको type करने के लिए उसका use होता है the cursor keys are used to move the cursor up or down a line and to the left or right of a line यानि की up or down और left or right lines है उसमें cursor की है उसकी मदद से हम उस पे जा सकते हैं फिर है backspace key and delete key backspace key and the delete key is used to erase what you have type हम जो कुछ भी type करते हैं तो उसको हम उस पे हम उसको हम erase करने के लिए backspace key और delete key का use करते हैं next is the mouse the mouse has two or three buttons यानि की mouse है उसका दो और दो से भी ज्यादा buttons होते है it is kept and moved on a mouse pad mouse pad के उपर उसको रखा जाता है और उसको hold किया जाता है mouse is a pointing device mouse को हम pointing device भी बोल सकते है it is used to point to place or thing on the monitor monitor पे कोई भी place पे और कोई भी thing है उसको select करने के लिए हम बोल सकते है it is used to move from one to another on the monitor monitor पे हम एक place से दुसी place पे जाने के लिए monitor की screen है उसका use करते है the mouse is also used to draw pictures and play games mouse है उसको उस पे हम games खेल सकते है और pictures है उसको हम देख सकते है तो ये थे हमारे computer के parts बाकी के जो parts है वो हम हमारे next video में देखेंगे तब तक के लिए good bye and have a nice day students